राजमीती के आंगन से जुर्म की दुनिया तक गिरामी लिलाकों से शहर की गलियों तक प्रदेश की हर छोटी बड़ी खवाँ से करेंगे आपको रूबरू पर पत्रकारतया जगत में सोक की लहर है रविवार को आगरा केंट इस्तित आटल चोक और मलप्रा के जारुआ कट्रा पर आयोजित चोक सोक सवा में पत्रकार अमी आदार निडर को भाव भीनी सिंदा जली अरपित की गई सामाजिक धार्मिक एवं राजनीतिक छित्र से जुड़े लोगों के अलावा पत्रकारिता से जुड़े पत्रकारों ने भी अपने साती के छित्र पर फूल माला और पुस्प अरपित कर अपनी सोग सम्मिन देना ब्यक्त की लोगों ने अमी आदा निडर के आस्मिक निदन को सात्यकला लेकन और मीडिया जगत के लिए अपूर्डिय च्छती बताया उन्होंने सतत परिश्रम से सात्य लेकन कभी और मीडिया के छेत्र में आलप समय में ही बरिष्ट पहचान बना थी सरल्टा एवं सौमेव्य स्वभाव के कारड सभी के साथ उनकी आत्मित्य थी इस वस से दिवगत आत्मा को अपने चरणों में इस्तान देने वा सोग संपत परिवार को दुख सहन करने की सक्ति प्रदान करने की प्रात्ना करते हैं साथ ही लोगों ने सरकार से पत्रकार साथी के परिवार को 50 लाग की आरतिक सहयता वा एक व्यक्ति को सरकारी नौकरी देने की मांग भी की अमी आदा निडर से आगरा के कई प्रमुख समाचार पत्रों में उन्होंने अपनी सेवाई दी देनिक जागरण में कार्यत कर रहते हुए वे मतुरा के जिला प्रभावी भी रहे बरतमान में वे पत्र का हिचकी का संपादन कर रहे थे साथ आगरा कॉलेज में पत्रकारितगा के चात्रों को इस छेत्र की बारिकियां सिका रहे थे अपनी लेकन सैली और म्रदुल ब्यवहार के चलते वे सभी के प्रियत थे कोविड नैंटी की सिकायद होने पर होने है राम रगू ऑस्पीटल में बरती कराया गया था यहां आलत में सुधार ना होने पर मैदानता हॉस्पीटल गुरू गिराम सिप्ट किया गया था दो बार प्लाजमा थेरेपी होने के बाद भी उनके स्वास्त में अपेच्छित सुधार नहीं हो सका अब वेहां मेशा मेशा के लिए हम सब से दूर चले गए स्रद्दा जली देने वालों में बरिष्ट पत्रकार चौपचिक सकसेना जीतु कैन कनया लाल दुवे योगेश कुमार चोदरी हर्जिस सिंग सहीत ग्रामिड लोग उपस्तित रहे एंडी वारत न्यूज परिवार की तरफ से बहाव वीहन स्रंदा जली अरपिट वाईके सिटी न्यूज से सामपद्दाता योगेश कुमार की रिपोर्ट आगरा से आगरा के वरिष्ट पत्रकार मुएवं सहितकार डक्तर अमी आधार निड़र जी का जिस प्रकार अक्समित निधन हुआ है उससे आगरा जगत में सूक की लहर दोड़ गई है जहां पत्रकारता के लिए वो एक मिसाल थे हसमुक चेरे थे और हर्थ किसी को अपना ये साथ लेके चलने वाले थे वहीं नवोदित जो पत्रकार होते थे उनके लिए वो हर समय तयार रहते थे और उन्हें आगे बढ़ने में अविशा पिरना देते रहते थे आज उनके निदन पर हम सब ने गाव जारुवा में मंदर पर मलप्रा चेत्र वह आसपास के लोगों ने मिलकर उनको स्रद्दांजली दिया दो मिनट का मौन धारन गया है और कोरोना काल में मेरा सभी से निवेदन है जिस परकार कोरोना के कहर्ग हरो दिखाई दे रहा है मीडिया भी बीच हमारे बड़े भाई वरिष्ट पत्रकार एवं साहितकार नहीं रहे है